नमस्कार, मैं बुशरा, स्वागत है आप सभी का local news 24 में।
सड़क हादसे में तीन बच्चे समेत पाँच की मौत, तीन गंभीर रूप से घायल। तिलौथू टेहरी मुखपत पर पुराने पेट्रोल पंप के पास ऑटो कार ने एक पिकअप में टक्कर मारी, जिसके बाद अनियंत्रित होकर सफारी में जोरदार टक्कर मारी। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि तिलौथू प्रखंड के सिवही गांव के कुछ लोग ऑटो से rohtas प्रखंड के नावाडी परास समारोह में जा रहे थे, जिस दौरान ऑटो चालक ने पहले एक पिकअप में टक्कर मारी। पिकअप सवार नीचे गिरा, जिसे मृत समझकर अफरा तफरी में भागने के चक्कर में अनियंत्रित होकर सामने से आ रही सफारी में जोरदार टक्कर मारी, जिससे ऑटो सवार एक बच्चे समेत तीन लोगों की घटनास्थल पर मौत हो गई और दो बच्चों का जमुहार मेडिकल कॉलेज में इलाज के क्रम में मृत्यु हो गई। वहीं अभी भी तीन लोग गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं। वहीं घायलों का इलाज जमुहार मेडिकल कॉलेज में चिकित्सकों द्वारा किया जा रहा है। मृतकों में 30 वर्षीय मंजीत कुमार, 35 वर्षीय सुमित कुमार, 5 वर्षीय रवि कुमार, निमहत गांव के निवासी रविंद्र प्रजापति के 5 वर्षीय पुत्री पम्मी कुमारी, रामेश्वरगंज sasaram के स्वर्गीय सुमित कुमार के 6 वर्षीय पुत्र आर्यन कुमार शामिल हैं। वहीं आपको ज़्यादा जानकारी के लिए बता दें कि इसी घटना में पिता पुत्र दोनों का एक साथ मृत्यु हो गया है। वहीं मृतक व्यक्ति के परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है, जबकि घायलों में रविंद्र प्रजापति ग्राम निमहत, मधु कुमारी त्यूरा निवासी कंचन कुमारी शामिल हैं। थाना अध्यक्ष कृपाल जी ने बताया कि शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए sasaram सदर हॉस्पिटल भेजा गया है और घटना स्थल में सफारी और ऑटो थाना लाया गया है। वहीं सफारी सवार लोगों का कोई पता नहीं चल पाया है। मौके पर अंचला अधिकारी भारतेंदु सिंह, इंस्पेक्टर धनंजय निर्दोष, थाना अध्यक्ष कृपाल जी, जनप्रतिनिधि एवं पुलिसकर्मी यातायात व्यवस्था दुरुस्त करने के साथ ही जरूरी कार्रवाई में लगे थे। बीते कुछ दिनों से तिलौथू डेहरी रोड पर सड़क हादसों की संख्या बढ़ गई है। इसके बावजूद भी लोग सचेत होकर नहीं चल रहे हैं और लगातार सड़क हादसे हो रहे हैं। local news 24 के लिए राजू मार्कोनी की रिपोर्ट।